तो DSSSB की तरफ से बड़ी अपडेट आ रही है। DSSSB ने आज एक साथ पांच नोटिफिकेशन जारी किए हैं। मैं आपको इस वीडियो में एक एक करके पांचों नोटिफिकेशन बताऊंगा, तो आपको ये वीडियो पूरा देखना है। तो पहला नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं, 31 अगस्त 2021 का ये नोटिफिकेशन है। Rejection notice number 10, junior telephone operator का पोस्ट कोड है बारह बटा बीस। तो इसमें कुछ कैंडिडेट्स का जो कैंडिडेचर है वो रिजेक्ट कर दिया गया है, कारण आगे बताया गया है। ये तीन रोल नंबर है, इन तीनों का ही कैंडिडेचर जो है रिजेक्ट कर दिया गया है। तो आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन। अब बात करते हैं दूसरे नोटिफिकेशन की। तो आप देख सकते हैं ये दूसरा नोटिफिकेशन है, ये है result notice number 11, junior telephone operator, post code है बारह बटा बीस। तो इनका रिजल्ट जारी कर दिया है। टोटल 10 वैकेंसीज थी, तो इन्हें सिलेक्ट किया गया है। आप देख सकते हैं इनके रोल नंबर। कट ऑफ देख लेते हैं एक बार। ये रही cut off general, OBC, SC, ST, EWS की। उसके बाद है वेटिंग लिस्ट। वेटिंग लिस्ट भी जारी कर दी गई है, आप देख लीजिए। और आप इन नोटिफिकेशन को ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए तीसरा नोटिफिकेशन देखते हैं। तो आप देख सकते हैं यह है तीसरा notification, second recall notice number 12, veterinary livestock inspector का। तो इसमें जो कैंडिडेट्स के रोल नंबर दिए हैं, इन्हें लास्ट और फाइनल अपॉर्चुनिटी दी गई है अपने डॉक्यूमेंट्स में करेक्शन करने के लिए। 1 सितंबर से 5 सितंबर तक ये करेक्शन कर पाएंगे। तो आप देख सकते हैं इनके रोल नंबर, साथ साथ रिमार्क्स दिए हैं, क्या इनको कमियां दूर करनी है। और याद रहे ये लास्ट एंड फाइनल अपॉर्चुनिटी है इनके लिए। तो चलिए अब बात करते हैं चौथे नोटिफिकेशन की। तो ये है चौथा notification, notice number 1222, PGT physical education male का। तो पीजीटी फिजिकल एजुकेशन के लिए जिनके भी क्वालिफाइंग मार्क्स से इक्वल है या फिर इससे ज्यादा है, वे शॉर्ट लिस्ट कर लिए गए हैं और अकॉर्डिंगली उन्हें अब अपने edossier अपलोड करना है। तो आप देख सकते हैं कट ऑफ मार्क्स दी गई हैं, जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी, यूआर के हैं 155.50। तो जिनके भी इतने मार्क्स हैं या इससे अधिक हैं, वे अपना अकाउंट में लॉगिन करें और edossier को अपलोड करें। कब से कब तक कर सकते हैं? 6 सितंबर से 20 सितंबर तक। तो आप ये नोटिफिकेशन पूरा पढ़ लेना ऑफिशियल वेबसाइट से। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने आखिरी और पांचवें नोटिफिकेशन की तरफ। तो आप देख सकते हैं हम आ गए हैं अपने पांचवें नोटिफिकेशन पर। Candidates for the post of assistant teacher nursery, post code है सोलह बटा उन्नीस and uploading e dossier regarding. तो इसमें जो रोल नंबर दिए हैं नीचे, इनके जो edossier है उसमें कुछ डिफेक्ट थे, इन्हें अब जो है अपना डिफेक्ट को दूर करना है। The above candidate whose documents are deficient are directed to upload their pending documents. कब से कब तक? 1 सितंबर से 10 सितंबर तक। तो इतना ही टाइम इन्हें दिया गया है कि ये अपने जो edossier है उसमें करेक्शन कर सकें। तो ये थे पांचों नोटिफिकेशन। अगर आप इसी तरह की लेटेस्ट और अपडेटेड न्यूज हमारे चैनल पर पाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और इससे पहले DSSSB ने एडमिट कार्ड जारी किया है, उस पर भी मैंने वीडियो बना दिया है, मेरे चैनल पर उपलब्ध है। प्लेलिस्ट देख सकते हैं आप जाकर DSSSB news के नाम से, वहां पर आपको सभी सूचनाएं उपलब्ध होंगी।